नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel the retail investor. तो आज हम लोग बात करेंगे Moving Average के बारे में। Moving Average का कंसेप्ट हम लोगों ने पिछले वीडियो में हम लोगों ने जाना था कि Moving Average क्या होता है, वो कैसे काम करता है। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके आप लोग इस वीडियो को देखिए ताकि Moving Average का प्राइमरी कंसेप्ट, Moving Average कैसे लगाते हैं और वो काम कैसे करता है उसके बारे में आप लोगों को थोड़ा सा जानकारी हो सके। तो चलिए आज हम लोग Moving Average पे ही बात करेंगे और उसके आगे थोड़ा सा फर्दर हम लोग Moving Average पे हम लोग बात करेंगे कि इसमें ट्वेंटी डे Moving Average हो या फिफ्टी डे Moving Average हो, हंड्रेड डे हो, टू हंड्रेड डे हो, ये कब और कैसे यूज़ होते हैं, तो इस पर हम लोग आज आज हम लोग डिटेल में थोड़ा सा बात करेंगे। तो हम लोग चलते हैं डायरेक्ट Zerodha के चार्ट पे और किसी भी कोई भी stock लेके हम लोगों को हम लोग उस पर एनालिसिस करते हैं कि Moving Average को कैसे और कैसे यूज़ करते हैं। Moving Average के चार्ट पे जाने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा बताना, एक बात बताना चाहूँगा कि Moving Average, कौन से Moving Average को कब यूज़ कर, कब यूज़ करते हैं और किस चीज़ में यूज़ करते हैं। देखिए, Moving Average जनरली जो है दो तरह के होते हैं, होते तो बहुत तरह के हैं, चाहे वो उसको सिंपल Moving Average हो या फिर वेटेड Moving Average हो या एक्सपोनेंशियल Moving Average हो, बहुत तरह के Moving Average होते हैं। लेकिन जनरली हम लोग सिंपल Moving Average या एक्सपोनेंशियली Moving Average ही यूज़ करते हैं। तो एक्सपोनेंशियली ई एम ए जिसको बोलते हैं वो हम लोग कब यूज़ करते हैं, और एस एम ए जिसको सिंपल Moving Average या Moving Average एम ए भी बोलते हैं, तो इसको हम लोग कब यूज़ करते हैं। तो एक्सपोनेंशियल Moving Average में क्या होता है कि ये जो रिसेंट प्राइस एक्शन है, रिसेंट का जो मतलब जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी प्राइस है, उस पर ये ज़्यादा वेटेज देता है। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल आप समझ लीजिए कि आप गए हैं रेलवे स्टेशन और आपको ट्रेन पकड़ना है, लेकिन आपको पैसेंजर ट्रेन पकड़ना है, लोकल ट्रेन जिसको बोलते हैं। लेकिन लोकल ट्रेन क्या होता है ना कि ये कभी दस मिनट पहले आती है, कभी बीस मिनट लेट आती है। तो आप जिस दिन मान लो अगर आप गए हो, आप एक तारीख को, आप पाँच तारीख को सॉरी गए हो, ठीक है, पाँच तारीख को आप गए हो, तो आप क्या सोचोगे, आप क्या सोचोगे कि कितने बजे आ जाएगी। तो आपका दिमाग यही कहेगा कि कल, सबसे पहले आप ये देखोगे कि कल कितने बजे पे आ, कितने बजे आई थी ये ट्रेन, तो उस अनुसार आप एक्सपेक्ट करोगे कि आज कितने बजे आएगी, इसी अनुसार आप एक्सपेक्ट करोगे। आप ये नहीं एक्सपेक्ट करोगे कि दस दिन पहले कैसे आए, कितने दस दिन पहले जो है कितने बजे आएगी, कितने बजे आई थी, आप ये चीज़ एक्सपेक्ट नहीं करोगे। इस एक्सपेक्टेशन से आप आज का प्रेडिक्शन नहीं करोगे। तो इसी को हम लोग बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं कि हम लोग क्या करेंगे, रिसेंट का जो इन्फॉर्मेशन मिला है ना उस पर हम लोग ज़्यादा वेटेज दिए ना कि कल कितने बजे आई थी ट्रेन। तो इसी, इसी तरह के जो है मतलब प्राइस सेक्शन में अगर हम लोग बात करें, stock में हम लोग बात करें, तो रिसेंट का जो प्राइस है उस पर ज़्यादा वेटेज देने वाला जो फंडा होता है उसी को हम लोग बोलते हैं E M A, exponential moving average. और अब एस एम ए क्या होता है, एस एम ए होता है simple moving average, simple Simple moving average. Simple move, इसको सिंपल क्यों बोल रहे हैं और इसको एक्सपोनेंशियल क्यों बोल रहे हैं? एक्सपोनेंशियल इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये जो प्राइस एक्शन जो भी होता है उसके एकदम से ये टाइटली पैक्ड होता है, मतलब ज़्यादा वेटेज देता है और उसको टाइट इन्फॉर्मेशन देता है। और सिंपल Moving Average में क्या होता है, सिंपल Moving Average में ये होता है कि ये ये जो है नॉइज़ कैंसिलेशन कैंसिलेशन कर देता है। N O I S E noise cancel कर देता है। नॉइज़ कैंसिल करने का मतलब ये होता है कि ये हर कैंडल को टच नहीं करेगा, ये थोड़ा सा मतलब आ, मतलब ईजिली मतलब समझ लीजिए क्या कि थोड़ा सा सिंपल सिंपल तरह से ये, ये आपको जो है इन्फॉर्मेशन देगा। इसको सिंपल क्यों बोलते हैं, इसको हम लोग चार्ट पे जब समझेंगे तो समझ में आएगा। तो सबसे पहले हम लोग अब चलते हैं कि चार्ट पे हम लोग इसमें थोड़ा सा ई एम ए और एस एम ए के बारे में जाने। तो चलते हैं हम लोग फटाफट चार्ट पे। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये H D F C bank का चार्ट है और H D F C bank का चार्ट में वन डे का चार्ट लगा हुआ है ना, वन डे का कैंडल लगा हुआ है। तो वन डे का कैंडल जो है वो हर एक दिन का, हर एक दिन को रिप्रेजेंट कर रहा है कि उस दिन जो है क्या मूवमेंट हुआ था, उस दिन का सारा न्यूज़, सारा मसाला वो सारा उस कैंडल में फैक्टर इन है। तो वो वन डे का चार्ट लगा हुआ है। और इस पर हम लोग क्या करेंगे, इस पर हम लोग करेंगे कि अपना जो है वो 20 डे Moving Average, या सबसे पहले हम लोग सिंपल Moving Average को समझ ही लेते हैं। सिंपल Moving Average में क्या करना है कि हम लोग स्टडीज़ में गए, Moving Average कैसे लगाते हैं मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में भी बताया था, तो इसमें भी बता देता हूँ। Moving Average पे क्लिक कर दिए और इस पर हम लोग क्या किए, 200 डे Moving Average लगा दिए। 200 डे Moving Average जो होता है लॉन्ग टर्म Moving Average होता है और इसको हम लोग रेड लाइन है तो रेड से कलर सेलेक्ट किया हुआ है तो रेड पे हम लोग इसको लगा दिए। तो अब इसको देखिए कि ये जो Moving Average है ये सिंपल Moving Average लगा हुआ है। देखिए यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आ जाएगा एम ए लिखा हुआ है ना, एम ए सिर्फ आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा हुआ है एम ए, एम ए लिखा हो या एस एम ए लिखा हो एक ही बात है। इसको हम लोग बोलते हैं सिंपल Moving Average और ये 200 डे Moving Average लगा हुआ है। अब 200 डे Moving Average का मतलब क्या होता है? 200 डे Moving Average का मतलब होता है कि ये 200 दिन का आ, मतलब क्लोजिंग प्राइस का एवरेज है। 200 दिन का क्लोजिंग प्राइस का एवरेज है तो मतलब लेट से ये मतलब दूर दूर पे थोड़ा सा बनेगा क्योंकि 200 दिन पे बन रहा है ना, तो 200 दिन का ये Moving Average है। अब इसमें हम लोग एक तो आप बोलोगे सर कि सिंपल Moving Average क्यों लगाते हैं, तो सिंपल Moving Average इसलिए लगाते हैं क्योंकि इसको हम लोग इसको 200 डे Moving Average जो होता है इसको हम लोग लॉन्ग टर्म Moving Average बोलते हैं, या फिर लॉन्ग टर्म इंडिकेशन देता है कि अब यहाँ से लॉन्ग टर्म के लिए बुलिश होगा या लॉन्ग टर्म के लिए बेयरिश होगा। तो ये जो है लॉन्ग टर्म इंडिकेट इंडिकेट करता है 200 day moving average. Moving average जो है ये लॉन्ग टर्म के बारे में बताता है कि लॉन्ग टर्म अगर इसके ऊपर शेयर चल रहा है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे शेयर इसको क्रॉस किया, ठीक है, तो ये जो क्रॉस किया तो ये हो गया लॉन्ग टर्म के लिए बुलिश।
अब ये कितना दिन बुलिश रहेगा जब तक इसको क्रॉस करके ये नीचे कंसोलिडेट करना शुरू नहीं कर देगा, इसको रेसिस्टेंस फील करना शुरू नहीं कर देगा, तब तक ये लॉन्ग टर्म के लिए बुलिश stock है। तो इससे हम लोग पता चल पता करते हैं कि लॉन्ग टर्म के लिए कोई stock अप ट्रेंड में है, अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में है। तो ये 200 डे Moving Average हम लोगों को बताता है। अब इसी पे हम लोग क्या करते हैं, इस पे हम लोग जो है एक्सपोनेंशियल Moving Average 200 वाला भी लगा लेते हैं, तो डिफरेंस पता चलेगा ना। तो Moving Average लगा दिए और यहाँ पे लगा दिए 200, तो 200 लिख दिए और सिंपल को कर दिए सिर्फ एक्सपोनेंशियल और कलर चेंज कर दिए ताकि हम लोगों को पता चले। इसको ब्लैक कर देते हैं। अब देखिए क्या होता है, इसको हम लोग चार्ट छोटा करते हैं तो आप देखिएगा कि जो रेड लाइन है, रेड वाला जो लाइन है, ये थोड़ा सा लैग लैग लैगिंग लैग कर रहा है। लैग कर रहा है मतलब क्या, स्मूथ दे रहा है, ये हर जगह आपको टाइट फिटिंग नहीं दे रहा। अब यहाँ पे जैसे देखिए, यहाँ पे ये Moving Average आया और यहाँ से ये नीचे आके थोड़ा सा जो है ऊपर गया है ना, और लेकिन एक्सपोनेंशियल क्या चल रहा है, एकदम सटा सटा कम्पैक्ट चल रहा है, एकदम कम्पैक्ट चल रहा है। तो यहाँ पे भी देखिएगा कि वो इसके ऊपर से क्रॉस करके चला गया, चला गया ना। तो ये जो होता है ये बहुत टाइट फिटिंग होता है और इसको ये जो मतलब रिसेंट प्राइस एक्शन को ज़्यादा फोकस करता है। तो और सिंपल Moving Average जो होता है और वो जो है मतलब वो इक्वली वेटेज होता है। मतलब अगर मान लीजिए किसी दिन में इक्वली वेटेज का मतलब है कि हर एक कैंडल को इक्वल वेट देता है। लेकिन एक्सपोनेंशियल Moving Average में क्या होता है, ई एम ए में क्या होता है कि वो रिसेंट का जो कैंडल है उस पर ज़्यादा वेटेज देता है, इसीलिए वो ज़्यादा करेक्ट इन्फॉर्मेशन दे पाता है। तो इसलिए हम लोग ई एम ए ही पकड़ के चलते हैं और ई एम ए यूज़ करते हैं। वैसे आप एस एम ए भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए सोचते हो तो। तो अब इसमें हम लोग क्या करते हैं, हम लोग S M A E M A का कंसेप्ट थोड़ा सा समझ गए। अब हम लोग बाकी लगाते हैं। इसमें हम सिंपल Moving Average को हटा देते हैं और इसमें रेस्ट Moving Average लगा के आपको आ, आपको करते हैं तो बताते हैं। रेस्ट Moving Average भी इसमें हम लगाते हैं। इसे Moving Average सेलेक्ट कर लिए और इसमें लगा दिए 50 moving average exponential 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 और इसका कलर कर दिए, जस्ट अ मिनट, इसको कर दिए हम येलो। उसके बाद स्टडीज़ में गए, Moving Average लगा दिए और एक हंड्रेड डे Moving Average लगा दिए, hundred day moving average exponential exponential and इसको कर दिए हम लोग ब्लू। तो अपना क्या क्या लगा हुआ है, फिफ्टी लगा हुआ है, फिफ्टी लगा हुआ है, उसके बाद फिर हंड्रेड लगा हुआ है और क्या लगा हुआ है टू हंड्रेड। तो हम लोग फिफ्टी को क्या करते हैं, इसको हम लोग ट्वेंटी कर देते हैं, थोड़ा सा और ज़्यादा का रिसेंट का हम लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलेगा। तो इसको कर दिए हम ट्वेंटी। येलो अच्छा से दिख नहीं रहा है तो इसका कलर चेंज कर देते हैं, इसका कलर कर देते हैं रेड, इसको कर दिए हम लोग रेड। और उसके बाद अब देखिए ये जो है लग गया, ठीक है। तो वीडियो वाकई थोड़ा सा लंबा अगर हो जाए, पंद्रह मिनट का हो जाए, तो आप लोग प्लीज़ देखिए इसको कंप्लीट लास्ट तक देखिए, ताकि आप लोगों को छोटा छोटा इन्फॉर्मेशन भी समझ में आए। तो इसको हम लोग किसी रैंडम और पीछे जाके देखते हैं। इधर का तो आप लोग मूवमेंट कैप्चर कर ही रहे हो, लेकिन मैं थोड़ा सा पीछे जाके देखता हूँ और इसमें आपको थोड़ा सा मैं बताने का कोशिश करता हूँ। यहाँ पे देखो आप, just a minute, just a minute, just a minute, yes, यहाँ पे चलते हैं हम लोग अप्रैल, यहाँ पे अप्रैल में 2019 से हम लोग इसको देखते हैं, ठीक है। ये लगा हुआ है 20 EMA, है ना, 20 EMA, 20 मतलब 20 मतलब क्या हुआ, तो ये जो है रिसेंट प्राइ रिसेंट रिसेंट का अगर आपको देखना है, शॉर्ट शॉर्ट टर्म के लिए देखना है, शॉर्ट टर्म शॉर्ट टर्म के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, 20 EMA यूज़ करते हैं। और अगर ये 200 डे Moving Average के ऊपर है, 200 डे Moving Average के ऊपर है और 20 देन अगर 200 डे Moving Average के ऊपर है, ये कंडीशन हो गया। उसके बाद अगर ये 20 EMA के ऊपर अगर ट्रेड कर रहा है तो ये हो गया बुलिश, और 200 डे Moving Average के नीचे है और 20 और 20 के नीचे अगर मतलब 20 के भी नीचे कर चल रहा है तो ये भी है। 200 डे Moving Average का कंसेप्ट को साइड करो एक मिनट, सिर्फ और सिर्फ 20 पे अभी बात करते हैं, ठीक है। तो 20 में फंडा क्या है कि 20 Moving Average ये हो गया, जस्ट अ मिनट, 20 EMA का मतलब ये हो गया short term moving average, short term moving M B है, ठीक है, शॉर्ट टर्म Moving Average. अब शॉर्ट टर्म में ये क्या बोलता है, इसका मतलब ये होता है कि शॉर्ट टर्म के लिए ये इंडिकेशन आपको दे रहा है। अब जैसे आप मान लो यहाँ पे एंट्री की, यहाँ पे एंट्री की है, 20 EMA के ऊपर गया, आप यहाँ पे एंट्री किए और आप अपना शॉर्ट टर्म के लिए लिए हैं तो शॉर्ट टर्म के लिए आप टारगेट हिट करोगे, आपका 5% टारगेट हो सकता है, 3% टारगेट हो सकता है, 7% टारगेट हो सकता है, जो भी आपका टारगेट हो सकता है वो आपका टारगेट हुआ, आप निकल गए। और स्टॉप लॉस रखना है तो आप इसी को स्टॉप लॉस भी रख लिए, या फिर इस जिस कैंडल पे ट्रेड लिए हैं उस कैंडल के पीछे वाला कोई स्टॉप लॉस रख लिए, तो इस तरह से आप स्टॉप लॉस भी रख सकते हैं। उसके बाद मतलब इसका फंडा ही सिंपल ये हुआ कि अगर 20 के ऊपर अगर ट्रेड कर रहा है तो ये शॉर्ट टर्म के लिए बुलिश है, अगर 20 के नीचे चला गया तो ये शॉर्ट टर्म के लिए बियरिश है। सीधा मतलब फंडा ये है कि 20 EMA जो है हमको शॉर्ट टर्म का इंडिकेशन दे रहा है, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं अब 100 EMA पे। 100 EMA क्या बताता है, 100 EMA ये जो लगा हुआ है ये है 100 डेज एक्सपोनेंशियल DMA बोलिए या EMA बोलिए, सब एक ही चीज़ है, मतलब समझ में आना चाहिए, रटने वाला कोई बात नहीं होगा, ठीक है। तो ये 100 EMA है। अब 100 EMA में क्या है, 100 EMA में है कि 100 EMA को बोलते हैं हम लोग, 100 EMA को बोलते हैं मिड टर्म, मतलब बीच का, मिड टर्म, ये क्या ट्वेंटी ये है, ये टू हंड्रेड है और ये बीच में हंड्रेड है, तो ये क्या हो गया, मिड बीच में है ना, तो इसको हम लोग बोलते हैं मिड टर्म के लिए Moving average, ठीक है। कुछ स्टॉक ऐसे होते हैं जो हंड्रेड डे Moving average पे जनरली चलते हैं, कुछ स्टॉक ट्वेंटी ई एम ए पे चलते हैं, कुछ स्टॉक two hundred day E M A पे चलते हैं। तो सब स्टॉक सब, सब ई एम ए पे आपको रिप्रेजेंट होते हैं और वो आपको लगा के देखना पड़ेगा, वो आप धीरे धीरे समझ जाओगे, एकदम प्रैक्टिस का चीज़ है और ये बहुत ईजी चीज़ है। जैसे मैंने लगाया, अब देखो आप इसमें देखो, आप एकदम से क्लियर देख रहे होगे, जस्ट अ मिनट, इसको मिटा देते हैं, ब्लू, इसको हम लोग देखते हैं इस तरह से। जैसे देखिए यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पे स्टॉक ऊपर गया, ऊपर चल रहा है, चल, मान लीजिए आप यहाँ पे एंट्री किए हैं, ठीक है। रैंडम जगह हम लोग इसलिए देख रहे हैं क्योंकि आपको ऐसा ना हो कि आपको पता चले कि आगे अच्छा यहाँ पे बता दिए ना तो आगे काम नहीं करेगा, ऐसा नहीं है। इसको हम लोग रैंडम जगह देख रहे हैं। यहाँ पे हम लोग एंट्री कर लिए और उसके बाद आप एंट्री कर दिए, आप तब तक बुलिश हैं जब तक ये इसके नीचे, इसके नीचे या फिर मान लीजिए टू हंड्रेड डे आप टू हंड्रेड डे पे आप कर लिए, तो टू हंड्रेड डे क्रॉस करके नीचे, टू हंड्रेड डे मतलब क्या हुआ, लॉन्ग टर्म, टू हंड्रेड ये मैंने बताया ना कि लॉन्ग टर्म के लिए, तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो आपको two hundred day moving average को देखना है। तो two hundred day moving average को देखना है, 200 EMA है, ये H D F C bank है, अच्छा बैंक है, तो हम लोग यहाँ पे एंट्री इसको कर लिए। अब यहाँ पे एंट्री कर लिए तो हम इसको एग्जिट कब करेंगे, जब इसके नीचे टूटने लगेगा तब हम इसको एग्जिट कर देंगे। एकदम सिंपल सा फंडा। इसको हम, इसको हम लोग ले लिए कितना पे, एक हज़ार रुपया पे हम लोग इसको ले लिए, ठीक है। उसके बाद ये प्राइस चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, ऊपर गया, ऊपर गया, ऊपर गया। मान लीजिए आपका टारगेट था बारह सौ का, तो आप बारह सौ पे निकल गए, ग्यारह सौ पे टारगेट था, ग्यारह सौ निकल गए। लॉन्ग टर्म के लिए भी कुछ टारगेट होता है, ट्वेंटी परसेंट, थर्टी परसेंट। अब सीधा ये चांद पे तो चला नहीं जाएगा। बैंक देता है आपको सात परसेंट ईयरली, अगर आपको यहाँ पे तीन महीना में अगर फिफ्टीन परसेंट मिल गया या ट्वेंटी परसेंट मिल गया या ट्वेंटी फाइव परसेंट मिल गया, तो एक्सपेक्टेशन पे हमको मिल गया तो फिर हमको ज़्यादा सोचने का ज़रूरत नहीं है और टाइम से प्रॉफिट बुक भी कर लेना चाहिए। लेकिन फिर भी अगर आप इन्वेस्टेड हैं तो आपको टू हंड्रेड डे ई एम ए को पकड़ के चलना है फॉर लॉन्ग टर्म। आ, आप यहाँ पे एंट्री किए और आपका यहाँ पे क्या हो रहा है, क्रॉस हो गया, हो गया ना, तो यहाँ पे आप प्रॉफिट बुक कर लिए, एक हज़ार में लिए, एक ग्यारह सौ पचास में प्रॉफिट बुक किए, ऑलमोस्ट टेन टू फिफ्टीन परसेंट का प्रॉफिट हो गया, जो भी हुआ इसको ले लिए, ठीक है। लॉन्ग टर्म का बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे निकलने के पहले भी आप एक ज़रूर सोचिएगा कि आप कहाँ पे किस बैंक में इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं। आप H D F C bank में इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं तो आपको इसका फंडामेंटल मालूम है कि ये अभी फेल होने वाले बैंक नहीं है, तो आप रिमेन इन्वेस्टेड भी रह सकते हैं। वो धीरे धीरे इन्वेस्टमेंट करते करते आपको समझ में कंसेप्ट सारा क्लियर हो जाएगा। उसी तरह फिर से यहाँ पे एंट्री की और फिर आप रिमेन इन्वेस्टेड अभी भी हैं और आगे भी बने रहिएगा। तो ये इसका फंडा है। इसी तरह से हम लोगों को इन्वेस्टमेंट करते रहना चाहिए। अभी जैसे हम लोग देख रहे हैं, अभी रिसेंट के बारे में अगर बात करें आप, तो रिसेंट इसका हाई है, जस्ट अ मिनट, आ जाओ आ जाओ इधर एक मिनट। यस यस, अभी हम लोग कोई इंडिकेटर नहीं लगाए हुए हैं, सिर्फ और सिर्फ Moving Average लगाए हुए हैं, क्योंकि ये भी अपने आप में काफ़ी है। इसको कहते तो लैगिंग इंडिकेटर है, लेकिन देर आए दुरुस्त आए वाली बात है और ये अच्छा इंडिकेशन देता है। बस इसको हम लोग थोड़ा सा समझते हैं। जैसे अभी यहाँ पे देख लीजिए आप, ये इसका सपोर्ट था, सपोर्ट था ना, देख रहे हैं, यहाँ से रिजेक्ट हुआ था, यहाँ से रिजेक्ट हुआ था, लेकिन आज क्या हुआ, आज ये इसको क्रॉस करके ऊपर क्लोज दे दिया और उसके बाद ये 20 EMA के ऊपर है, 200 EMA के ऊपर है, 100 EMA के मतलब है क्या, शॉर्ट टर्म हो, लॉन्ग टर्म हो या फिर शॉर्ट टर्म हो, हर कंडीशन में ये बुलिश है। और इसका टारगेट कितना होना चाहिए या फिर ऑल 52 वीक हाई कितना है, 1650। अगर 1650 का ही हम टारगेट रखें तो चौ पंद्रह सौ पे आपको मिल रहा है और 1650 का टारगेट रखते हैं तो डेढ़ सौ रुपया का तो अपना बन रहा है ईज़िली। और ये यहाँ से बुलिश दिख रहा है तो हमको यहाँ पे लेने में इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है आज के डेट में, भले ही ये दो परसेंट अढ़ाई परसेंट आज ऊपर हो, लेकिन फिर भी यहाँ पे लेने में दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम इसके जानते हैं कि फंडामेंटली ये रिच stock है। तो इस तरह से हम लोगों को अच्छे stock में टाइम पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और थोड़ा सा टेक्निकल के हेल्प से हम लोग ऑन टाइम शॉर्ट टाइम में भी प्रॉफिट बना सकते हैं। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई लेते हैं तो यहाँ पे अगर लेते हैं और ये हाई होते होते एक महीने के अंदर में अगस्त तक या सितंबर तक ये आपको जो है सोलह सौ का, साढ़े सोलह सौ का हिट कर देता है, तो आपको तीन महीने में अगर आपको डेढ़ सौ रुपया पर शेयर प्रॉफिट मिल रहा है तो आपको बुक करने में क्या जा रहा है। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट तो रिमेन इन्वेस्टेड HDFC bank के लिए तो मैं कुछ बोल नहीं सकता, क्योंकि ये मेरे कोर कोर पोर्टफोलियो में भी है और बेस्ट stock भी है। तो इस तरह से हम लोगों को इन्वेस्टमेंट करना चाहिए with the help of technicals, with the help of moving average. तो आई होप कि आप लोगों ने आज बहुत सारा चीज़ समझा, Moving Average के बारे में समझा। अगर थोड़ा सा भी कोई भी कंफ्यूजन हो तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और नीचे ज़रूर कमेंट कर सकते हैं कि सर इसके बारे में हम लोगों को, इस इंडिकेटर के बारे में हम लोगों को इन्फॉर्मेशन चाहिए, या इस, इस वीडियो में अगर कोई प्रॉब्लम हो तो वो भी आप लोग शेयर कर सकते हैं। So thank you very much for giving your precious time. Bye bye for now.